नमस्कार दोस्तों, रोड साइंस आपका स्वागत है। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर से ऑल प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम Kenvi Jewels के बारे में, जो कि भी 8.13 पर ट्रेड कर रहा है। इसमें लगातार ही लोअर सर्किट लगता जा रहा है और इस पर मुझे बहुत ही ज़्यादा comment आता है कि सर इस स्टॉक पे आप वीडियो बनाइए, तो मैं ये वीडियो लेके आ गया हूँ आप ही के लिए। मुझे पक्का पता है कि हमारे बहुत सारे व्यूअर्स अच्छी खासी प्राइस पे फंसे हुए हैं और वो निकल नहीं पा रहे। इसे निकलना कैसे है ये भी बताऊंगा, और अगर आप किसी भी पेनी स्टॉक को बाई करना चाहते हैं तो कैसे बाई करना है ये भी बताऊंगा पूरा, कि किसी भी पेनी स्टॉक को कैसे एनालाइज किया जाता है, फंडामेंटल और चार्ट एनालाइज। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। तो जो ये Kenvi Jewels है ये एस एम टू में चले गया था और अभी एस एम टू से निकल के एस एम वन में आ चुका है। अच्छी बात है, फिर भी स्टॉक गिरता ही जा रहा है। मैं आपको एक बार चार्ट दिखा देता हूँ। अगर आप फाइव डे में भी देखें स्टॉक करीब एटीन टू नाइन्टी परसेंट गिर चुका है। स्टॉक नाइन पॉइंट नाइन्टी फाइव पर ट्रेड करता, अभी एट पॉइंट थर्टीन पर आ चुका है। वहीं अगर आप वन मंथ में भी देखें तो स्टॉक फोर्टी थ्री परसेंट से फोर्टी फोर परसेंट स्टॉक गिर चुका है। स्टॉक फोर्टीन पॉइंट फोर्टी नाइन पर ट्रेड कर रहा था। तो देख सकते हैं व्यूअर्स कितना ज़्यादा लॉस हो रहा है जिन्होंने इसको इस प्राइस पे बाई किया होगा उनको। वहीं आप सिक्स मंथ के अंदर देखें तो देख सकते हैं आप रिटर्न देखें नाइन्टी थ्री परसेंट का रिटर्न है, तो रिटर्न बहुत ही अच्छा है। फिर भी जो ये रिटर्न है ये शायद ही किसी किसी व्यूअर्स को भी मिल रहा होगा, क्योंकि हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं वो इधर ही कहीं फंसे हुए हैं। कोई बारह पे किसी ने बाई किया है, किसी ने उसको पंद्रह पे भी बाई कर रखा है, मुझे पता है। तो ये बाइंग प्राइस होती है ना, यहाँ आपने बाई नहीं किया है। क्योंकि व्यूअर्स होता क्या है, जितने भी बड़े बड़े ऑपरेटर्स हैं उस स्टॉक को आप सोचते हैं कि आप पेनी स्टॉक ढूंढ रहे हैं, आपने पहले पेनी स्टॉक को ढूंढ लिया, ऐसा कुछ नहीं होता है व्यूअर्स। जो बड़े बड़े ऑपरेटर्स हैं उन्होंने पहले स्टॉक को बाई कर रखा है, उसका स्टॉक भग रहा है। जब स्टॉक यहाँ पहुँच जाता है करीब तब आप इसको बाई करते हैं, फिर स्टॉक गिरता है, फिर जैसे यहाँ आता है तो वो बाई करते हैं, फिर जैसे यहाँ जाता है आप बाई करते हैं, तो यही होता है। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ ऑपरेटर निकले हैं, अब स्टॉक गिरता ही जा रहा है। यही होता है व्यूअर्स, आप जिनकी वीडियो देखते हो, आप आपने उसको देख के आपने बाई किया, एक दिन स्टॉक उठा, दो दिन स्टॉक उठा, चार दिन स्टॉक उठा, पाँचवें दिन से जब स्टॉक गिरता है, लोअर सर्किट लगता है, तो सेल करने का भी मौका नहीं मिलता। मैं आपको व्यूअर्स बता रहा हूँ। और ऐसे में हमारे जो स्मॉल इन्वेस्टर है वो फंस जाते हैं, जो उनकी बाइंग प्राइस होती है वो एकदम ना के बराबर हो जाती है, जीरो के बराबर हो जाती है। देख सकते हैं स्टॉक लिस्ट हुआ था वन पॉइंट एटी टू पे, तो कोई बड़ी बात नहीं है। जो इनकी जो इसकी जो लिस्टिंग प्राइस है उस पर आते हुए नहीं देखने को मिल सकता है, उस प्राइस पे भी जा सकता है, आपको पहले ही बता रहा हूँ। तो मैं आपको बस यही बताना चाह रहा हूँ कि इसका जो चार्ट है बहुत ज़्यादा रिस्की है। वहीं अगर आप इसका फंडामेंटल देखें तो मार्केट वन हंड्रेड थ्री करोड़ का, जो कि बहुत ही कम है एक पेनी स्टॉक के हिसाब से भी। वहीं आप इसका फेस वैल्यू देखें तो वन का है, जो कि ठीक ठाक है, और बुक वैल्यू इसका वन पॉइंट जीरो नाइन का है। ये कंपनी का क्वार्टर रिजल्ट देखेंगे अगर आप तो सेल्स थी जून टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में टेन पॉइंट सिक्सटी सेवन, जो कि मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में ट्वेंटी एट पॉइंट फोर्टी नाइन हो चुकी है। तो कंपनी का सेल्स इंक्रीज हुआ, ये अच्छी बात है। वहीं आप इनका प्रॉफिट लॉस भी देखेंगे तो इनकी सेल्स थी मार्च टू थाउजेंड सिक्सटीन में सेवन, जो कि भी मार्च ट्वेंटी थ्री में एट्टी एट पॉइंट ट्वेंटी सिक्स हो चुकी, तो ये भी अच्छी बात है, इंक्रीज हुआ है। वहीं अगर आप बैलेंस शीट देखें तो शेयर कैपिटल मार्च टू थाउजेंड सिक्सटीन में जीरो पॉइंट ट्वेल्व था, जो कि मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में टेन पॉइंट इलेवन हो चुका है, तो ये भी इंक्रीज हुआ है। वहीं आप कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग देखें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग सिक्सटी फाइव पॉइंट टेन थी सितंबर टू थाउजेंड एटीन में, जो कि सिक्सटी फाइव पॉइंट टेन ही है, बरकरार है। ये बहुत ही अच्छी बात है, प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को सेम रख रखा है। एक पेनी स्टॉक के हिसाब से बहुत ही कम ऐसे पेनी स्टॉक होते हैं जिनमें प्रमोटर की अच्छी खासी होल्डिंग होती है और जो फ्यूचर में अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। तो मेरे को उसका फंडामेंटल बहुत ही अच्छा लगा है। पब्लिक होल्डिंग थर्टी फोर पॉइंट नाइन्टी है, जो कि अभी थर्टी फोर पॉइंट एट्टी नाइन हो चुकी है। तो पब्लिक होल्डिंग थोड़ी सी डिक्रीज हुई है, इसमें एफ की होल्डिंग नहीं है फॉरेन इन्वेस्टर की, वहीं डी की होल्डिंग नहीं है, ना गवर्नमेंट की होल्डिंग है। तो मेरे हिसाब से तो इसका फंडामेंटल बहुत ही अच्छा है और चार्ट थोड़ा सा रिस्की है, पर आप इस स्टॉक को आप बाइक करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं, इसको आप छः से सात रुपये के आसपास इसको बाई करिएगा, आपको बहुत ही अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। और अगर आपने इसको बहुत ही हाई प्राइस पे इसको बाई कर रखा है तो आप इसको एवरेज कर सकते हैं, अभी से ही एवरेज कर सकते हैं करना चाहे तो। बाकी छः से सात रुपये जरूर इसको एवरेज करिएगा। अगर आप एवरेज भी करना चाहते हैं या अगर आप इसको बाय भी करना चाहते हैं तो जो मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ वैसे ही आपको उसको बाई करना है। जैसे कि अगर आप दस क्वान्टिटी बाई करना चाहते हैं तो आज दो खरीदिए, कल दो खरीदिए, फिर दो खरीदिए, ऐसे करके दो दो खरीदते रहिए, तो जिससे कि आपकी जो बाइंग प्राइस होगी थोड़ी सी कम हो जाएगी, जिससे रिस्क थोड़ा कम हो जाएगा। और अगर आप इसको एवरेज भी करना चाहते हैं तो ऐसे ही एवरेज करिए, रोज़ की थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी बाई करते रहिए, जिससे आपकी बाइंग प्राइस थोड़ी सी कम हो जाएगी। अगर मान लीजिए मैं आपको बताता हूँ एक बार कि अगर आपने इसको स्टॉक को यहाँ बाई किया पंद्रह रुपये पे, तो स्टॉक अभी आठ रुपये पे, तो अगर आपने पंद्रह रुपये पे दस क्वान्टिटी बाई कर रखी है और फिर आपने इसको आठ रुपये पे भी दस क्वान्टिटी बाई कर ली, तो जो आपकी बाइंग प्राइस होगी करीब बारह से लेकर चौदह रुपये के आसपास, तेरह रुपये के आसपास की हो जाएगी, जिससे कि जो आपका लॉस है थोड़ा सा कवर हो जाएगा। तो नो डाउट कंपनी का फंडामेंटल बहुत ही अच्छा है और अभी गिर रहा है, पर ये इसकी जगह रिटर्न देखिएगा साल में तो बहुत अच्छा रिटर्न है और फ्यूचर में आपको और भी अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। तो आप अगर इसको बाई करना चाहते हैं तो बाई कर सकते हैं, मेरी इसमें कोई दो राय नहीं है। और आप अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।